जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे नवंबर भर्ती 2024 के बारे में। नवंबर महीने में सरकारी नौकरियों के फॉर्म के बारे में चर्चा करेंगे। कौन कौन सी वैकेंसीज यहाँ पे निकली हुई है, जिनके एग्जामिनेशन होंगे, उनकी वैकेंसीज के बारे में भी चर्चा करेंगे। उससे पहले बात करेंगे कि कौन सी ऐसी वैकेंसीज है जहाँ पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, सीधी भर्ती है, कोई एग्जामिनेशन नहीं है। लगभग सत्तर से अस्सी हज़ार के करीब टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज में पचास हज़ार के आसपास वैकेंसीज ऐसी है। तीन सरकारी नौकरियों के फॉर्म ऐसे हैं जहां पे कोई एग्जामिनेशन नहीं होगा, सीधी भर्ती, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। और अगर मैं लास्ट डेट की बात करूं, 30 नवंबर 2024 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। अगर आपने रिसेंट में, हाल ही में दसवीं क्लास उत्तीर्ण की है तो ये सारी वैकेंसीज के फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा ट्वेल्थ क्लास पास वाली वैकेंसीज भी अवेलेबल है और साथ ही साथ यहाँ पे ग्रेजुएशन वाली वैकेंसीज के बारे में भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले जानेंगे कौन सी वैकेंसीज ऐसी है जहाँ पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पे ये जो सारी वैकेंसीज मैं आपको बता रहा हूँ, ये वैकेंसीज में जो सीधी भर्ती वाली वैकेंसीज है उनकी प्रोसेसिंग यानी कि जो नौकरी लगने की प्रक्रिया है, भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी तीन महीने के अंदर अंदर। ये मान के चलना जनवरी में आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, ये कंफर्म मान के चलो आप। इसके अलावा यहाँ पे मैं पूरी डिटेल डिस्कशन करूँगा क्या इसकी कट ऑफ रह सकती है। कट ऑफ बोले तो यहाँ पे आपके टेंथ में कितने मार्क्स है उसके आधार पर सिलेक्शन होता है। कई वैकेंसीज ऐसी हैं जहां पे 50 से 60 परसेंट वालों का भी सिलेक्शन हो जाता है टेंथ में मार्क्स के आधार पे जो सीधी भर्ती में सिलेक्शन होता है उसकी मैं बात कर रहा हूं। तो चलिए अभी डिटेल में बात करते हैं। यहाँ पे डब्ल्यूसीडी यानी कि वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, महिला एवं बाल विकास विभाग की तरफ से महिला सुपरवाइजर, आशा सहयोगिनी और कार्यकर्ता वाली वैकेंसी जो निकली हुई है बीस हजार पाँच सौ इकतीस बम्पर वैकेंसी है। ये वैकेंसी की लास्ट डेट अभी तक गई नहीं है। ब्लॉक स्तर पर आयोजित भर्ती प्रक्रिया में आवेदन हेतु आप अपनी पंचायत समिति रिक्त पदों की सूची विभागीय वेबसाइट से चेक कर ले हुए। यहाँ पे जो वैकेंसी है उसमें पाँच हज़ार आशा सहयोगिनी और कार्यकर्ता सात हज़ार एक सौ तीस, ये दोनों मिला के यानी कि बारह के आसपास ये जो वैकेंसी है बारह हज़ार के आसपास आशा सहयोगिनी और कार्यकर्ता की, तो ये आप करीब मान के चलना यहाँ पे इसमें कोई एग्जाम नहीं होगा, सीधी भर्ती है, दो तीन महीने में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। महिला सुपरवाइजर की आठ हज़ार की जो पद की वैकेंसी है नंबर वन वाली, उसमें एग्जाम है टेंटेटिव, वो भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जाके उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हो। फिलहाल मैं यहीं पे आपको बता दूंगा। यहाँ पे जो सैलरी मिलती है पैंतीस हज़ार तीस से पैंतीस के बीच में मान के चलना, क्योंकि डिपेंड करता है आपका सिलेक्शन रूरल अर्बन कौन से एरियाज में हो रहा है, उस हिसाब से यहाँ पे पेमेंट डिसाइड होती है। और ये भी फ़र्क पड़ता है कि आपने कितने साल निकाल दिए हैं, यानी कि प्रोबेशन पीरियड दो साल का होता है मेनली, तो वो अगर आप निकालोगे तभी जाके आपका यहाँ पे एक तरीके से ये सैलरी पैकेज रहेगा। इसके अलावा आशा सहयोगिनी और कार्यकर्ता वाली वैकेंसी स्टार्टिंग सैलरी है, जैसे कि मैं आपको मेंशन कर दिया है यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ पे ये जो वैकेंसी है इसमें साफ साफ लिखा हुआ है बारहवीं क्लास पास होना चाहिए महिला पर्यवेक्षक सुपरवाइजर के लिए, वहीं आशा सहयोगिनी के लिए एट्थ क्लास पास और कार्यकर्ता के लिए दसवीं क्लास पास। अभी आपको ये नोट पढ़ना जरूरी है, केवल महिला सुपरवाइजर पदों हेतु परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, अन्य पदों पर दसवीं में प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट सूची बनाई जाएगी और अंतिम चयन किया जाएगा। और इसके अलावा किसी भी विवादास्पद स्थिति में बोर्ड का निर्णय सर्वमान्य होगा। तो ये आप थोड़ा ध्यान रखना। इसके अलावा यहाँ पे यह क्लियर हो चुका है कि आपका यहाँ पे आठवीं और दसवीं में प्राप्त अंकों के आधार पर सिलेक्शन होना है, कोई एग्जामिनेशन नहीं होना है, तो ये आप अप्लाई कर सकते हो। स्कीम पाठ्यक्रम सिलेबस यहाँ पे दे रखा है, समझाया गया है, जो कि महिला सुपरवाइजर के लिए वैलिड है, तो ये आप देख लेना। यहाँ पे 50 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन रीजनिंग, 25 क्वेश्चन कंप्यूटर के होते हैं, दो घंटे का पेपर होता है, आप आराम से इसको पास कर सकते हो। यहाँ पे थोड़ा बहुत आपको पढ़ना पड़ेगा। दोस्तों अगर आपको मैं लास्ट ईयर की कट ऑफ के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे 40% वालों का भी सिलेक्शन हुआ है यहाँ पे आशा सहयोगिनी और कार्यकर्ता के लिए एट्थ क्लास टेंथ क्लास के आधार पर। और कई जगह तो यहाँ पे सीधा मतलब अगर आप मिनिमम पासिंग मार्क्स भी है आपके तो भी आपका सिलेक्शन हुआ है। पंद्रह दस से लेके सोलह ग्यारह तक आप अप्लाई कर सकते हो, तो ये ध्यान रखना, डेट्स यहाँ पे मेंशन कर रखी है, आप आवेदन कर सकते हो। एक और वैकेंसी है सचिवालय विभाग की सेक्रेटरीट की, तीस अक्टूबर इसकी लास्ट डेट रखी गई है। ध्यान रखना, कलर ग्रेड सेकंड ऑफिसर और एमटीएस के पदों पे 12,500 के आसपास ये टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है वो निकाली गई है। इसका पूरा डिटेल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, वहां पे जाके चेक कर सकते हो। इसमें जो आवश्यक जरूरी दस्तावेज है उसकी लिस्ट भी यहाँ पे मेंशन की गई है, वो भी आप नीचे देख लीजिए। एक और चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ, ये वैकेंसी यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों के लिए रहने वाली है, जिन्होंने हाल ही में ग्रेजुएशन टेंथ क्लास या ट्वेल्थ क्लास पास करी है। यहाँ पे क्लर्क ग्रेड सेकंड के लिए ट्वेल्थ क्लास, ऑफिसर स्केल के लिए ग्रेजुएशन और एमटीएस कैटेगरी के लिए टेंथ क्लास पास रखी गई है। इसकी शैक्षणिक योग्यता यहाँ पे ये है और इसके साथ ही साथ यहाँ पे ये जो सैलरी यहाँ पे प्रस्तावित की गई है फिलहाल वो भी इसमें मेंशन की गई है। पच्चीस हज़ार के आसपास क्लर्क ग्रेड सेकंड के लिए, ऑफिसर के लिए अड़तीस से चालीस के बीच में, जो कि एक तरीके से टी डी अलाउंसेज और दो साल आप प्रोबेशन निकाल देते हो उसके बाद में जाके होती है। इसके अलावा यहाँ पे पात्र उम्मीदवार 30 अक्टूबर 2024 तक आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन। यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट नीचे लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जाके चेक कर लेना। ये सारी वैकेंसीज़ की जो लिस्ट में मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे कुछ एक वैकेंसीज़ के एग्जामिनेशन टेंटेटिव है, कुछ एक के एग्जामिनेशन नहीं होंगे, सीधी भर्ती रहेगी, ये आप ध्यान रखना, जो कि मैं साथ के साथ आपसे मेंशन करता जा रहा हूँ। अभी फिलहाल मैंने पंद्रह बीस हज़ार के करीब वैकेंसीज ऐसे बता दी है जहाँ पे एग्जामिनेशन नहीं होगा। इसके अलावा एक और वैकेंसी यहाँ पे जिसमें मिनिमम मैक्सिमम एज पहले देख लीजिए आप, मैं इसको शॉर्ट में बताऊंगा। अठारह से पचपन टीचर वाली वैकेंसी है ये, अठारह से पचपन साल की एज अगर आपकी है और यहाँ पे नॉलेज आपको कंप्यूटर की आती है थोड़ी बहुत भी, तो आप यहाँ पे ये रिमेनिंग जो भी यहाँ पे दिया गया है चौथे नंबर पर मार्शल आर्ट टीचर, जैसे कि जो मार्शल आर्ट्स सिखाते हैं, योगा इंस्ट्रक्टर या योगा टीचर इसको कह सकते हैं, इनकी वैकेंसीज अवेलेबल है। ग्रेजुएशन आपको चाहिए, सिंपल सा एक सर्टिफिकेट आपको बनवाना रहेगा जो कि एक साल का आपको कहीं भी मिल जाएगा। अगर आपने नहीं सिखाया तो भी आपको एक साल का कहीं भी आजकल अरेंज हो जाता है। इसके अलावा स्पेशल एजुकेशन टीचर यानी कि स्टूडेंट काउंसलर जिसको कहते हैं, इसके साथ ही साथ पीजीटी यानी कि पीजीटी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर होता है और ये बायोलॉजी स्ट्रीम से है, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हो टीचर्स की वैकेंसी। और ये केवीएस में वैकेंसी है। सबसे बड़ी बात यहाँ पे मैं इसको मेंशन इसलिए कर रहा हूँ इस वैकेंसी को क्योंकि ये केंद्रीय विद्यालय संगठन जो केवीएस स्कूल की वैकेंसीज होती है वह वैकेंसीज है, सीधी भर्ती है। आठ बजे यहाँ पे एक तरीके से इंटरव्यू आपका लिया जाएगा और ये डिटेल्स मैं आपको ऊपर मेंशन कर देता हूँ, यहाँ पे ये देख सकते हो। ये डेट ऑफ पब्लिशिंग बारह दस से इक्कीस दस दो हज़ार चौबीस को यहाँ पे इंटरव्यू की डेट है। ये फ़िलहाल इक्कीस दस इसकी डेट जो लिखी हुई है वो आने वाली है, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखना अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, कोई आसपास नियर बाई एप्लीकेबल अवेलेबल और इंटरेस्टेड है तो अप्लाई कर सकता है। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक एक और निकली हुई है बैंक में recruitment, Indian post payment bank जो कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके स्टार्ट हो चुके हैं, ध्यान रखना हो चुके हैं ये स्टार्ट। इसके अलावा ये इकतीस दस दो हज़ार चौबीस तक अक्टूबर एंड तक चलेंगे, आराम से आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन इसके लिए डाक सेवक ही अप्लाई कर सकते हैं जो कि पोस्ट ऑफिस विभाग में पहले से लगे हुए हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। एक और वैकेंसी बैंक ऑफ महाराष्ट्र में निकली हुई है और ये पूरी लिस्ट आप देख सकते हो स्क्रीन पे, सभी स्टेट में यहाँ पे छह सौ के करीब वैकेंसीज अवेलेबल है। ये सारी वैकेंसीज आप अप्लाई कर सकते हो। छह सौ के करीब जो वैकेंसी है उसमें ग्रेजुएशन पास उम्मीदवार जिनकी आयु बीस से अट्ठाईस के बीच में है वह आवेदन कर सकते हैं। रिलैक्सेशन इसमें शामिल है तीन साल पाँच साल का ओबीसी और एससी एसटी वालों को, तो ये आप ध्यान रखना। साथ ही साथ यहाँ पे ये देख लीजिए आप, ये स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा आपको, तो पाँच साल ऐड कर लेना अट्ठाईस में तो देख लेना, और इसके अलावा तीन साल ओबीसी में ऐड कर लेना। तीस छः दो हज़ार चौबीस तक ये सारा क्राइटेरिया आपका फुलफिल रहना चाहिए जो भी क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग है। इसके अलावा यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन दे रखी है, पीडीएफ नीचे लिंक मिल जाएगा आपको, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। बैंक रिक्रूटमेंट है ये एक तरीके से, और ये बैंक की रिक्रूटमेंट चौदह दस से लेके चौबीस दस दो हज़ार चौबीस तक चलने वाली है। अभी फ़िलहाल टाइम है, आराम से अप्लाई कर सकते हो। यू आई आई सी एल यानी कि एक तरीके से United India Insurance Company Limited vacancy यहाँ पे ऑफिसर स्केल फर्स्ट के लिए निकली हुई है, और यह वैकेंसी यहाँ पे आप देख सकते हो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी वाइज है, यानी कि रिस्क मैनेजमेंट, फाइनेंस में, ऑटोमोबाइल में, डेटा एनालिटिक में, लीगल में, ये सभी डिपार्टमेंट्स में ये वैकेंसी अवेलेबल है। ये आप देख सकते हो आराम से इजीली। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक भी दे दिया जाएगा, आप आवेदन करना चाहते हो तो आवेदन कर सकते हो। तो हाँ, यहाँ पे ये ध्यान रखना हर महीने कम से कम चालीस से पचास हज़ार वैकेंसीज अवेलेबल रहती है, लेकिन अभी मेनली अपन क्या होता है फोकस रखते हैं बैंक की वैकेंसी में भी गवर्नमेंट वाली वैकेंसी या रेलवे में भी रेलवे वाली वैकेंसीज, एसएससी वाली वैकेंसीज, तो इनके अलावा भी वैकेंसीज गवर्नमेंट की तरफ से निकाली जाती है। तो ये सारी वैकेंसीज जो भी अदर वैकेंसीज होती है, सीधी भर्ती होती है, वो हम इस चैनल के माध्यम से डिस्कस करते हैं। धन्यवाद।